समकालीन हिंदी कथा जगत के प्रमुख लेखकों में स्थान रखने वाले वरिष्ठ कथाकार गोविंद उपाध्याय की लिखी हुई कहानी सुनिए मनहूस। पारिवारिक जीवन की विसंगतियों और कष्टकारी स्थितियों पर प्रकाश डालते हुए उनकी कहानियाँ बहुत ही मर्मस्पर्शी होती हैं। ये कहानी वागर्थ पत्रिका के जुलाई 2012 अंक में छपी थी। प्रस्तुत है कहानी मेरी ज़बानी। मैं हूँ सीमा सिंह। सदानंद पाहुन के मरने की खबर ऐसे समय मिली थी कि मन की सारी खुशी पर पानी फिर गया। मैं गांव आया था अपनी बेटी के विवाह का कार्ड बांटने। एक दो दिन बाद पाहुन के घर भी जाना ही था, लेकिन शायद मेरे भाग्य में उनसे भेंट होना नहीं लिखा था। अभी बेटी की शादी में एक माह था, पर एक बार विवाह की तैयारी में फंस गया तो गांव आना मुश्किल ही था। इसलिए बेहतर था कि गांव के निमंत्रण पत्र बांट ही दिए जाएं, खासकर बहनों के घर। पता नहीं कौन बुरा मान जाए। पाहुन के घर जब पहुंचा तो पता चला कि गांव के बाहर बउली पर मिट्टी जा चुकी है। झोपड़ी के अंदर से महिलाओं के रोने की आवाज़ में थकान थी। फूस की इस झोपड़ी से निर्धनता बड़ी बेशर्मी से बाहर झांक रही थी। एक नौ दस वर्ष की लड़की अपने मैले बालों को खुजला रही थी। उसके गालों पर जमी धूल पर ताज़े आंसुओं के निशान कुछ देर पहले रोने की पुष्टि कर रहे थे। उसके शरीर पर एक सस्ता सा रेडीमेड फ्रॉक था जो अब बदरंग हो चुका था। बौली पर जाइए, वह लहास गया है, वो अभी अभी आए दो आगंतुकों को बता रही थी। लड़की की आवाज़ मधुर नहीं थी, शायद तीव्र आवाज़ में रोने के कारण उसका गला बैठ गया था। मुझे नहीं मालूम था कि बौली कहाँ है। मैं उनके साथ हो लिया। दोनों मेरी तरह अधेड़ उम्र के थे। एक गला खकार कर बोला, आखिर सदानंद भाई को मुक्ति मिल ही गई। कितना दिन से तो खटिया पकड़े हुए थे, इलाज उलाज भी कोई नहीं हो रहा था। होता कहाँ से, घर की हालत तो देख ही रहे हो। पुश्तैनी मकान भी ढह बुता गया है। खपरेल का ही था, पर पुराने ज़माने का मकान था। दो पैसा लगता तो चमचमा जाता, लेकिन लगता कहाँ से। एक कुलबोरन लइका सरवा दिन भर चौराहे पर बैठकर इल्लपों हाँकता रहता है। जो काम सदानंद भाई सारी ज़िंदगी किए वह वो भी कर रहा है, बल्कि उन्हों से दो हाथ आगे। बैंक से जितना लोन उठा सकता था उठा लिया था। ऐसी औलाद से तो आदमी निर्बंसी रहे वह भला। वो दाहिनी तरफ के खेत की ओर मुंह करके थूक दिया। पहले मैं समझा शायद पाहुन के इकलौते लड़के के कृत्य से वो दुखी होकर थूका है। जब दूसरे ने भी थूका तब मैं समझा कि तंबाकू की पीक थूक रहे हैं। दूसरे का मुंह भी अब खाली था। तुम ठीक कह रहे हो भाई, वह सब तो सदानंद भाई को भीतरे भीतर तोड़ दिया और वो खटिया पकड़ लिए। ना ही तो अभी भैया बहुत दिन जीता।
दोनों अपनी ही बातचीत में व्यस्त थे। उन्होंने एक तरह से मुझे नकार दिया। हम खेत की पगडंडियों पर चलते हुए एक बड़े मैदान में जा पहुँचे। बीस पच्चीस लोग ही थे। उनमें से भी ज़्यादातर भाई पट्टीदार ही थे। एक बड़ा सा कच्चा तालाब था, मटमैला पानी उसमें भरा हुआ था। इस पानी का स्रोत पास से गुजरती हुई नहर थी, जिसको एक जगह से काट कर इस तालाब से जोड़ दिया गया था। चिता में आग लग चुकी थी। लोग इधर उधर बैठे बतकही में व्यस्त हो गए थे। सदानंद पाहुन के बेटे ने मेरी तरफ देखा और उसके पपड़ियाए होठों पर एक फीकी मुस्कान आते आते फिसल गई। वो अभी अभी अपने पिता की चिता को आग दिया था। मैं भी पास के एक पेड़ के नीचे बैठ गया। सदानंद पाहुन को हम सब बड़का पाहुन कहते थे। वो मेरी फुफेरी बहन के पति थे। सुगंधी दीदी मेरी बुआ की एकमात्र संतान, जिसे बुआ ने जन्म दिया और खुद इस दुनिया से चली गई थी। तब बाबूजी की शादी भी नहीं हुई थी। दादी ने उन्हें अपने आंचल में छिपा लिया था। जब माँ विवाह के बाद इस घर में आई तो सुगंधी दीदी छः सात साल की हो गई थी। दादी ने दीदी का हाथ अम्मा के हाथ में देते हुए कहा था, दुल्हन आपन लड़की समझ कर ही पोस लेना, पाँव पूज की बेटी है, अभागिन है बेचारी, सौरी में ही माँ मर गई, अब इसका हम लोगों के सिवा कोई नहीं है। अम्मा ने दादी की आज्ञा का अक्षरशः पालन किया। सुगंधी दीदी उनके लिए कभी बेटी नहीं बन पाई। फिर अम्मा की भी दो लगातार लड़कियां ही हुईं और उसके बाद मैं पैदा हुआ। हम भाई बहनों के बीच उम्र का बहुत कम फासला था। मझली दीदी यानी अपनी बड़ी बहन से मैं मात्र चार साल छोटा था। मेरा पालन पोषण सुगंधी दीदी के हाथों हुआ था। मैं जब ठीक से चलना भी शुरू नहीं किया था कि सुगंधी दीदी की शादी हो गई। सुगंधी दीदी बहुत सुंदर थी। जब मैं होश संभाला वो दो बच्चों की माँ बन चुकी थी। तब वो थोड़ी मोटी हो चुकी थी। लोग बताते हैं सदानंद पाहुन दीदी से उम्र में तीन चार साल छोटे थे। सुगंधी दीदी के ससुराल एक खाता पीता परिवार था। उनके ससुर आसपास के दो चार गांवों में प्रतिष्ठित व्यक्ति के रूप में जाने जाते थे। उनके दो ही बेटे थे, सदानंद यानी कि बड़का पाहुन और उनसे छोटे रामानंद। जब तक दीदी के ससुर जीवित रहे घर की संपन्नता में कोई कमी नहीं आई, पर जैसे ही उनकी आंख बंद हुई खपड़ैल का घर दो भागों में बंट गया। आंगन में बांस और फूस का एक बड़ा सा टाट लगा दिया गया। ये बंटवारा कुछ भी नहीं था, असली बंटवारा तो मन का था। दोनों भाई अलग हो चुके थे। दरअसल सारा दोष बड़का पाहुन का ही था। घर के बड़े लड़के थे, पिता ने कभी दुलार में काम कराया नहीं, आगे चलकर उनकी आदत बन गया।
जब तक पिता थे बड़का पाहुन मस्त रहे। जब भाई पट्टीदारी का मामला हुआ तो पहले छोटे भाई की पत्नी ने विरोध जताया। ये बात हमरे समझ में नहीं आती है, ये घर का लीला बड़ा अजीब है। केहू दिन भर हाड़ तोड़ मेहनत करे और केहू दिन बैठकर देह का मैल छुड़ाता रहे। भाई साहब तो एकदम में हाथ गोड़ ढील करके बैठ गए हैं, आखिर कोई कब तक बर्दाश्त करेगा। रामानंद भी पत्नी के सुर में सुर मिलाने लगे। बस घर बट गया। बड़का पाहुन तब भी मस्त थे, खेत बटाई पर और वो गांव के चौराहे पर दुकान में अपनी बैठकी करते रहे। घर में धीरे धीरे दैन्यता ने अपने पांव पसारना शुरू कर दिया। सुगंधी दीदी ने एक दो बार टोका भी तो बड़का पाहुन हंसकर टाल गए। बेकार दिमाग खराब करती हो, जब ऊपर वाला मुंह दिया है तो खाने को भी देगा ही। ऊ का कहते हैं, अजगर करे ना चाकरी और पंछी करे ना काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। फिर अपनी बात पर खिलखिला कर हंस देते। दीदी भुनभुनाती हुई उठ जाती। बड़का पाहुन का यही हंसमुख चेहरा शायद उन्हें अभावों से लड़ने की शक्ति देता। एक बार मेरे घर आए, तब मैं चौथी में पढ़ता था। पाहुन के लिए जलपान आया। पांच पेड़े तश्तरी में रखे थे। अम्मा पंखा झल रही थीं। पाहुन ने देखते देखते चार पेड़े उदरस्थ कर लिए। एक लोटा पानी पिया और तृप्त भाव से मेरी तरफ देखा। काहो पहलवान, पढ़ाई लिखाई ठीक चल रही है ना? मैंने स्वीकृति में सिर हिलाया और बोला, पाहुन ई काहे छोड़ दिए हैं, इसे भी खा लेते। पहलवान बुरबके हो, अरे ई प्लेट की प्रतिष्ठा है। और फिर उनकी वही चिरपरिचित खिलखिलाहट। कुछ समय बाद हम एक होटल में खा रहे थे। बर्फ़ी का एक छोटा सा टुकड़ा मैंने प्लेट में छोड़ दिया। पाहुन ने इशारा किया, ई का अपनी बहन के लिए छोड़ दिए हो? ना ही पाहुन, ई प्लेट की प्रतिष्ठा है। मैं उत्साहित होकर बोला। का पहलवान, जब अक्किल बट रहा था तो बसवारी में झाड़ा फिरने गए थे का? अरे भाई, ये दुकान है, इसमें अपना पैसा लगा है, यहाँ अपने प्रतिष्ठा नहीं है तो प्लेट बेचारे को कवन पूछता है। अरे प्लेट की प्रतिष्ठा तो ससुराल में होती है पहलवान। और उन्होंने वो टुकड़ा उठाकर मुंह में रख लिया। वो मुझे पहलवान ही कहते। मैं अपनी उम्र के लड़कों की तुलना में काफ़ी दुबला था। मुझे नहीं मालूम वो मुझे पहलवान हंसी में कहते थे या मेरा हौसला बढ़ाने के लिए। उनके कहने का अंदाज़ इतना प्यारा था कि मैंने कभी इसके लिए बुरा नहीं माना। जब मैं सातवीं में पढ़ रहा था तो मुझे तपेदिक हो गया। इलाज हुआ, ठीक भी हो गया। एक तो पहले से ही दुबला था, ऊपर से बीमारी, शरीर कंकाल जैसा दिखने लगा। बड़का पाहुन एक दिन आए और अम्मा से बोले, मामी जी, हम बाबू को एक महीना के लिए ले जा रहे हैं। पहली धार की ताड़ी एक महीना पीने दीजिए, फिर देखिए जादू, आपे नहीं पहचान पाएंगी बाबू को।
मैं पाहुन के साथ आ गया। तब गरीबी ने उस घर में धीरे धीरे पांव फैलाना शुरू ही किया था। बड़ी भांजी चौथी में और भांजा स्कूल जाना भी शुरू किया था। भाइयों में बंटवारा हुए भी ज़्यादा दिन नहीं हुए थे। पाहुन मुझे सुबह छः बजे उठाते, पर मैं कहाँ उठता था। वो मुझे गोद में उठाकर एक किलोमीटर दूर तरकुलवा डीह तक लेकर जाते। जो तड़बन्ना मिल जाता उसी को आदेश देते, अरे भाई हमारे इस दुलरुआ पहलवान को पहले पिलाओ। तड़बन्ना अर्थात ताड़ी निकालने वाला श्रद्धा भाव से लबनी लेकर मेरी तरफ बढ़ता, मैं चुल्लू बनाता और छक कर पहली धार की ताड़ी पीता। मुझे तब पहली बार इस बात का एहसास हुआ कि पाहुन का आम लोगों के बीच काफ़ी सम्मान है। एक महीने मैंने ताड़ी पी, मगर किसी ने पाहुन से पैसे के लिए नहीं कहा, बल्कि तीन चार दिन बाद पाहुन को कहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। वे खुद ब खुद लबनी लेकर मुझे आमंत्रित करते। मैंने उस एक माह को अपने जीवन की स्मृति में सुखद पलों के रूप में संजो कर रख लिया। भांजे भांजी के साथ आम के बगीचे में ओहला पाती का खेल, कच्ची इमली की चटनी, मड़ुए के आटे की रोटी, वो सब पाँच दशक के बाद मुझे अभी भी याद है। सदानंद पाहुन को वो सम्मान मेरे घर में कभी नहीं मिल पाया जो मेरी अन्य दो बहनों के पति को मिलता था। उन दोनों के आते घर में हलचल सी मच जाती। चादर गिलाफ से लेकर खान पान सब कुछ की विशेष व्यवस्था रहती। पर सदानंद पाहुन जब भी आते, घर में जो बना होता उसे ही चाव से ग्रहण करते और गदगद हो जाते। मेरी शादी में भी मेरे दोनों जीजाओं को अम्मा ने सोने की चेन दी थी। बड़का पाहुन को सिर्फ चंद रुपए मिले थे, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने हंसते हुए यही कहा था, जो सम्मान और दुलार मामी जी हमको देती हैं वो अपने बाकी दामादों को भी कभी नहीं मिल पाएगा। लोग उठने लगे थे। पाहुन की चिता अब कोयले में बदल गई थी। हवा में एक अजीब तरह की गंध पसरी हुई थी। किसी ने मुझे संबोधित किया, बाबू आप भी हाथ मुंह धो लें। मैंने देखा वो उनमें से एक था जिसके साथ मैं पाहुन के घर से यहाँ तक आया था। मैंने उसकी सलाह को मुस्कुराते हुए स्वीकार कर लिया। पानी गंदा था, मुझे इसकी अब आदत नहीं थी। मैं बौली तक जाकर वापस लौट आया। हम वापस लौट रहे थे। घर पहुँचते दीदी का विलाप एक बार फिर शुरू हो गया था। इस रुदन में सब कुछ लुट जाने का एक करुण राग था। जिस आदमी ने उन्हें जीवन में कोई खुशी नहीं दी, उसके बावजूद अकेलेपन का एक दंश तो दे ही गया, और दे गया एक ऐसा खालीपन जिसकी क्षतिपूर्ति क्या इस जन्म में कोई कर पाएगा। वो नौ दस साल की लड़की जो मुझे पहले मिली थी, मिर्चे की डलिया लिए खड़ी थी। दाह संस्कार से लौटे लोग उस डलिया से मिर्चा निकाल कर कुतर कर थूक देते। ये एक परंपरा थी। लड़की पाहुन की पोती थी। भांजे ने जब डलिया से मिर्चा निकाला तो वो बोल पड़ी, पापा रुंझुन बुआ का फ़ोन आया था, वो लोग दो चार दिन में पहुंचेंगे। भांजे ने सिर हिलाया और तखत पर बैठ गया। उसके चेहरे पर थकान और मायूसी थी। वो मुझसे काफ़ी छोटा था, लेकिन अभावों के मकड़जाल ने उसके शरीर पर इतने निशान बना दिए थे कि वह बूढ़ा सा लगने लगा था।
अब वो थोड़ी फुर्सत में था। आप कब आए मामा? वो हंस दिया। उसकी हंसी बड़का पाहुन जैसी ही थी। बस दो दिन पहले ही आया था, जब पता चला तो। मैं गला खकार कर बोल ही रहा था कि उसने बात काट दी। मामा, गरीबी बहुत ख़राब होती है। पैसा होता तो बाबूजी दो चार साल और जी जाते, पर सब कुछ ऊपर वाले की लीला है। उसने गहरी सांस खींची। लड़की एक मैली सी पुरानी प्लास्टिक की कुर्सी रख गई थी। मैं बैठ गया। हम दोनों के पास संवाद का कोई सूत्र नहीं था। फिर भी बात तो करनी थी ना। तो क्या खपड़ा वाला मकान पूरी तरह ढह गया? इस बार उसकी नज़र काफ़ी नुकीली थी। वो मुझे यूं ही कुछ देर तक देखता रहा। आपो ना मामा, कितना दिन बाद आए हैं। हाँ, आपको फुर्सत कहाँ है गरीब की झोपड़ी में झांकने की। आप बड़का लोग हैं। वो मकान गिरे तो दस साल से ऊपरे हो गया है। वो जो पक्का मकान देख रहे हैं उसी नींव पर तो था खपड़वाहा घर। चाचा वहाँ पक्का कोठा बना लिए और ई जगह बाबूजी को मिला। घर से रोने की आवाज़ अब नहीं आ रही थी। सुगंधी दीदी को भी मेरे आने की खबर लग गई थी, वो भी आ गई थी। सफ़ेद मार्किन की धोती के अंदर झुर्रियों से ढकी दुबली पतली पोपले मुंह वाली वृद्धा मेरे सामने थी। मेरे मन में एक टीस सी उठी। ओह, समय कितनी तेज़ी से भागता है। कौन कहेगा ये वही सुगंधी दीदी हैं। सच में कितना संवेदनहीन व्यक्ति हूँ। कितना लंबा अंतराल बीत चुका है। ज़िंदगी रेत की तरह ही तो है, मुट्ठी में जितना कसकर पकड़ो उतनी तेज़ी से फिसलती है। मैं उसी रेत को तो मुट्ठी में रोकने का प्रयास कर रहा था। शायद सभी करते हैं, ये जानते हुए भी कि वो फिसलती जानी ही है। मैं चौंका। दीदी कुछ बोल रही थी, शब्द अस्पष्ट थे। वही नौ दस साल की लड़की उत्सुकतावश अपनी दादी के पास खड़ी थी। उसने दादी की बोली को दोहराना शुरू किया। कह रही हैं, तुम तो हमको भुला ही दिए, कितना दिन बाद आए हो। तुम्हारे जीजा मरते दम तक तुमको बहुत याद किए, पर तुम तो परदेसी हो गए हो ना, ना ही तो दीदी भुलाती। दीदी के सारे आरोप सच थे। मैं अपने बचाव में बस इतना ही कह पाया, नहीं दीदी, आपको भला कैसे भुला सकता हूँ, बस समय ही नहीं मिल पाता था। अब शाम होने लगी थी, मुझे वापस लौटना था। मेरी इच्छा थी कि मैं कुछ पैसे भांजे को दूं, पर यह विचार बहुत क्षणिक था। अभी खर्चों का सुरसा जैसा मुंह खुला हुआ था, बेटी की शादी थी, पता नहीं मुझे ही कहाँ कहाँ हाथ फैलाना पड़े। रास्ते में प्रश्नों का एक बड़ा घेरा मेरे सामने खड़ा हो गया। उन प्रश्नों के बारे में मैंने कभी सोचा ही नहीं था। दीदी के साथ किसी ने अच्छा नहीं किया। बाबूजी चाहते थे फूफा जी बेटी का खर्चा उठाएं। फूफा जी अहमदाबाद के किसी कॉटन मिल में नौकरी करते थे, वहीं उन्होंने शादी कर ली थी। दीदी के लिए वो कुछ भी कर पाने में असहाय थे। बाबूजी के पास खुद अपनी दो बेटियां थीं, वो ही उनके लिए पहाड़ थीं। इसी चक्कर में दीदी बीस पार कर गई थीं। तब जमाना दूसरा था, रजस्वला होने से पहले लोग कन्यादान कर दिया करते थे, बारह तेरह की उम्र में।
दीदी की शादी जैसे तैसे हो भी गई तो लड़का ऐसा मिला। दीदी का दुर्भाग्य उनके शरीर से चिपका हुआ यहाँ भी आ गया। बाबूजी ने कन्यादान करके अपना पिंड छुड़ा लिया और दीदी को उनके भाग्य पर छोड़ दिया। माँ ने ज़रूर विरोध किया था, पर उसकी आवाज़ इतनी कमज़ोर थी कि बाबूजी के निर्णय का मुकाबला नहीं कर सकती थी। खुद की बेटियों के लिए बाबूजी ने बहुत काबिल लड़के ढूंढे थे। बड़ा दामाद सेना में अधिकारी था, दूसरा डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर, सब तरह से संपन्न लोग। फिर सुगंधी दीदी के साथ ऐसी बेइंसाफ़ी क्यों? बाबूजी तो अब दुनिया में रहे नहीं, अम्मा हैं, उनके ख्यालात भी हैं, वो अपने ढंग से दीदी के कष्टों को परिभाषित करती हैं। क्या बताएं बचवा, वो करमजली पता नहीं कौन नक्षत्र में पैदा हुई कि उसके जीवन से कष्ट चिपक गया। पैदा होते माँ मर गई, बाप परदेश जाकर बस गया, मामा पाल पोस कर सयान कर दिए, खाते पीते घर में ब्याह दिए। जैसे ससुराल में कदम रखा वहाँ भी बज्जर पड़ गया। अम्मा भले ही सुगंधी दीदी को मनहूस मानती हूँ, मैं नहीं मानता। कोई मनहूस नहीं होता है। मनहूस होती है आदमी की सोच और शायद वो परिस्थितियाँ जो अपने पराये में विभाजित होकर किसी को रोशनी के झालर के बीच विदा करती हैं तो किसी को लालटेन की रोशनी में। अभी आप सुन रहे थे गोविंद उपाध्याय जी की लिखी हुई एक मर्म स्पर्शी कहानी मनहूस। सच में आदमी पैदाइशी मनहूस नहीं होता, उसकी परिस्थितियाँ, अभाव, गरीबी और अपने पराये का भाव उसे मनहूस करार कर देती हैं। उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी। हिंदी का उम्दा और बेहतरीन साहित्य सुनते रहने के लिए मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, लाइक करिए और शेयर भी करिए। सप्रेम धन्यवाद।